आज एक फिर नए वीडियो के साथ हम आपके साथ मिल रहे हैं, जो भी प्रीवियस paper है थर्ड सेमेस्टर का। तो paper हम देखेंगे जो टोटल पचहत्तर मार्क्स के तीन आवर्स का है और टोटल नंबर ऑफ़ क्वेश्चन जो है फोर क्वेश्चन है। इसे देख लेते हैं कि कैसा क्वेश्चन है, किस प्रकार से, और उसके बाद उसको आंसर कैसे देना है, कितने को आंसर देना है इनमें से। तो ये सबसे पहले हम देखते हैं इसको, इसमें कितने क्वेश्चन है, कौन-कौन से क्वेश्चन है, किस तरह से हैं, तो इसको देख ले पहले। तो paper देखा जाए कि फिटर, मशीनिस्ट, फिटर, ग्राइंडर, ऐसे करते हुए आपको लास्ट में आप देखेंगे इस तरह से पूरी हमारे paper है। ENGINEERING DRAWING का थर्ड सेमेस्टर का है और टाइम जो है तीन घंटा का है। जो लिखा गया है कि अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चन और मार्क्स जो है पचहत्तर मार्क्स है। और पहला क्वेश्चन जो देख रहे हैं कि draw free hand sketch of any two of the following, यानी कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो को आपको बनाना है, जो चार दिया गया है और चार में से किन्हीं दो को बनाना है। तो एक में थ्रेड बनाना है, रिंग फाउंडेशन बोल्ट, लेथ है, सिंगल टूल पोस्ट और flat counter shank head rivet बनाना है। ये कितने हैं कि दो क्वेश्चन है साढ़े सात सात नंबर के, यानी पंद्रह नंबर के ये है। दूसरे क्वेश्चन है ये, दूसरे क्वेश्चन में है कि draw single riveted single strip butt joint plate thickness thirty six M M या और गियर नोमिक्लेचर, यानी कि एक गियर बनाना है जिसका नोमिक्लेचर करना है और ये पंद्रह नंबर के हैं। दूसरी क्वेश्चन है जो आप free hand S draw free hand sketch of the isometric view given orthographic drawing, मतलब एक ऑर्थोग्राफिक दिया गया है जिसको आप फ्री हैंड एस में बनाकर फ्री हैंड बनाएं, जो कि आइसोमेट्रिक व्यू बनाना है, फ्री हैंड करके बनाना है, जो कि दस नंबर के हैं। और ये जो दिया गया है ये आपको एक की है और ये की को दिया गया है फर्स्ट एंगल में, देखिए दिया गया है फ्रंट साइड टॉप। तो ये फर्स्ट एंगल में जो होता है वो टॉप नीचे होता है और फ्रंट ऊपर होता है, उसके बगल में साइड होता है। तो इस तरह से ये फर्स्ट एंगल में दिया गया है, तो इसे चेंज करना होगा पहले थर्ड एंगल में या डायरेक्टली आप फर्स्ट एंगल से ऑर्थो आइसोमेट्रिक बना लेंगे। ये paper रहा। व्हाट इज़ द क्वेश्चन है कि what is the diameter of the flank, यानी कि जो फ्लैंक है पुली है उसका डायमीटर क्या है, व्यास क्या है। दूसरा how many phi sixteen holes are there, मतलब यहाँ पे सोलह फाई होल के कितने होल बनाए गए हैं। तीसरा क्वेश्चन है कि what, what is the dimension of P C D, P circle diameter का जो डायमेंशन वैल्यू वो क्या है। चौथा क्वेश्चन है what is the flanks thickness, यानी कि फ्लैंक जो फुली है उसका थिकनेस क्या है। तो यहाँ पे आप फ्लैंक का देख ले फिगर, ये फ्लैंक है, इसका थिकनेस और ये दिखाया गया है पूरा, तो आप इसे गौर से देखें, क्लियर यहाँ दिख रहा है आपको। तो ये अपना रहा paper. तो ये आपका क्वेश्चन रहा चौथा नंबर, और बहुत ही आसान क्वेश्चन होता है। ऐसे देखने में लंबा है लेकिन इसको देखने में बनाएंगे तो बहुत आसान होगा। और ये सिर्फ और सिर्फ ब्लूप्रिंट चैप्टर का क्वेश्चन है एक, जिसमें आपको दिखा दे मार्क्स कितना है, तो ये थर्टी फाइव मार्क्स का है एक ही क्वेश्चन, जो कि आप चार सेकंड में कहते हैं उसे चार सेकंड में आंसर दे देंगे, बशर्ते समझेंगे तब। अब इस तरह से पूरी paper आपने फिर देख लिया पलट के भी। तो टोटल ये पचहत्तर नंबर के थे और ये सेमेस्टर जो थे थर्ड सेमेस्टर के थे। तो इस तरह से ये कंप्लीट हुआ आपका paper. अब एक एक करके चलते हैं आंसर की तरफ। तो आ जाएं फिर आंसर की तरफ। तो पहला जो दिया गया था कि एक में थ्रेड, तो एक में थ्रेड बनाया गया। एक में थ्रेड में जो होता है एंगल होता है ट्वेंटी नाइन डिग्री का होता है, और पीच जो होता है यहाँ पे पीच दिखाया गया है, और इस तरह से अपना ये एक में थ्रेड हुआ। और दूसरा जो क्वेश्चन किया गया है रेक फाउंडेशन बोल्ट, तो रेक फाउंडेशन बोल्ट का ये बनाया गया है और सिंबॉलिक ये भी है, तो दोनों तरह से आप बना सकते हैं। तो, तो ये थोड़ा सा आसान होता है बनाना, ये भी चल जाएगा और ये भी चल जाएगा। तो ये दिखाया गया है फिटिंग करके, और ऐसा है ये। तीसरे क्वेश्चन जो था हमारा जो लेथ सिंगल टूल पोस्ट, तो लेथ सिंगल टूल पोस्ट का ये इमेज है। इसके पार्ट्स नेम भी लिखा गया कि ये स्क्रू होता है इसको एडजस्ट टाइट करने के लिए, ये पिलर है और ये टूल है, ये यहाँ से यहाँ तक ये टूल है, और ये रॉकर आर्म है, और ये हमारा जो है रिंग बेस है, यहाँ पे जो है ये रिंग बेस है। तो इस तरह से हमारा तीसरा हुआ जो कि लेथ सिंगल टूल पोस्ट है। और चौथा नंबर जो दिया गया है फ्लैट काउंटर शैंक, तो फ्लैट काउंटर शैंक जो है आपका ये है फ्लैट काउंटर शैंक में, जो कि क्लियर नहीं किया गया कि हमें सिक्सटी डिग्री चाहिए या वन ट्वेंटी डिग्री का चाहिए, तो दोनों बनाए हैं कि ये सिक्सटी डिग्री का है, और इसका जो हेड होता है वन पॉइंट फाइव डी, और उसकी हेड की ऊंचाई होती है वो हमारा जीरो पॉइंट फाइव डी होता है, और ये जो शैंक होता है उसका डी होता है। तो इस तरह से आपने देखेंगे कि ये फ्लैट काउंटर शैंक है, जो शॉर्ट में लिखे हैं flat counter shank head riveted है। तो इस तरह से ये हुआ। और दूसरे जो क्वेश्चन था हमारा कि एक आपको ले बट जॉइंट सिंगल स्ट्रिप का करना था, जो ये लेफ्ट जॉइंट है, और इसका जो है छत्तीस एम एम थिकनेस दिखाया गया था। तो इस तरह से अपना ये सिंगल हो गया। तो तीसरे क्वेश्चन में इसी में आपको एक दूसरा भी कहा गया था कि गियर नोमिक्लेचर, यानी कि दूसरा जो कहा गया था ना गियर नोमिक्लेचर के, तो अभी जस्ट अभी इसी में आपको बताया जाएगा। तो इसे हम इरेज कर देते हैं और इरेज करने के बाद आपको दूसरा इसमें बनाते हैं कि किस तरह से आप उसको देखते हैं। इसलिए आप वीडियो को रोक कर बीच बीच में देख लें और बनाने की प्रैक्टिस करें, क्योंकि बार बार ये सब जो है फाउंडेशन बोल्ट, थ्रेड और ये रिबीट और टूल्स वगैरह मैक्सिमम और जॉइंट ये पूछे जाते हैं। तो इस तरह से फ्री हैंड स्केचिंग का ज़्यादा हमें और एक ऑर्थोग्राफी का करना होगा।
तो आप इस तरह से बनाएं। अगले क्वेश्चन का आंसर देखा जाए कैसे होता है, तो दो नंबर में बताया गया कि सिंगल जो आपका बट जॉइंट था, तो उसके बाद दूसरा उसी में कहा गया है कि और गियर नोमिक्लेचर, तो ये गियर नोमिक्लेचर है, आपके गियर बताया गया है इसमें कि यहाँ जो ऊपर वाले जो है पीच और एडेंडम पीच सर्किल के बीच की जो होता है उसे एडेंडम बोलते हैं, और सर्किल पीच और डिडेंडम के बीच जो होता है दूरी उसको डिडेंडम बोलते हैं। बीच वाले को हम लोग पीच सर्किल बोलते हैं और नीचे वाले को डिडेंडम। तरह से आपका ये पीच सर्किल सॉरी इस तरह से आपका गियर नोमिक्लेचर हुआ। और अगला क्वेश्चन है draw free hand sketch of the isometric view for the given orthographic projection में। तो एक ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन दिया गया है जो की का है, इसका हमें फ्री हैंड स्केचिंग करना है। तो फ्री हैंड में आपको आइसोमेट्रिक बनाना है तो आपको पता है कि ये फ्रंट है, ये साइड है, ये प्लान है। तो थर्ड एंगल में रूल बताया गया है कि थर्ड एंगल में जो ऑब्जेक्ट होता है वो यदि राइट साइड में दिख रही है, यानी कि ये यहाँ राइट साइड में हमारा फ्रंट दिख रहा है तो यहाँ पर साइड दिखेगा और यहाँ पे प्लान होगा। ये थर्ड का होता है, थर्ड एंगल का होता है रूल। लेकिन ये थर्ड एंगल में ऐसा होता है, लेकिन फर्स्ट एंगल में जब हम बनाते हैं तो ये फ्रंट निकल कर यहाँ आता है और ये साइड निकल कर यहाँ जाता है और ये प्लान जो होता है यहाँ पे आ जाता है। तो इस कंडीशन में देखा जाए तो ये फर्स्ट एंगल में दिया गया है तो इसे हम बनाएंगे तो फ्रंट व्यू जो होगा राइट साइड में आएगा और साइड व्यू है जो लेफ्ट साइड में आएगा और प्लान व्यू जो ऊपर जाएगा। तो हम यहाँ पे इसको बनाते हैं। सबसे पहले देखना है फ्रंट की लंबाई कितना है, साठ एम एम, और साठ एम एम यहाँ ड्रॉ करेंगे। जो आइसोमेट्रिक के लिए फ्री हैंड करते हैं तो तीस डिग्री का हो गया, तीस डिग्री पे लाइनें साठ हो गई। और ये साइड से देखा जाए कि साइड की चौड़ाई कितनी है तो लगभग ये साइड की चौड़ाई दिखा दिया गया है आपको कि वो। अब ये देखा जाएगा कि यहाँ पे कितनी ऊंचाई है फ्रंट में, तो फ्रंट में दस ऊंचाई है, फ्रंट हो गई दस। और यहाँ से कितने हैं, यहाँ पे फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल बनेगा तो फोर्टी फाइव डिग्री एंगल बनाएंगे। और यहाँ पे कितना है, आठ एम एम है, तो आठ एम एम यहाँ ड्रॉ करेंगे। और यहाँ पे दस एम एम, आठ एम एम के बाद फिर ये देखते हैं कि यहाँ इस किनारे से कितना है, दस है, और यहाँ फ्रंट में बता, साइड टॉप में बताया जा रहा है कितना है, बीस है। सामने है तो दस में पहला कटेगा, उसके बाद दस एम एम, यानी कि यहाँ से दस एम एम पे इंक्लाइन जाएगा तो दस एम एम ये हो गया और दस एम एम पे ये, यहाँ पे हम दस एम एम पे दस एम एम और लेते हैं और उस कंडीशन में ये हो गया। और यहाँ से फिर ये ऊपर चला जाएगा दस एम एम, ये दस एम एम ऊपर जाएगा यहाँ से, और ये इंक्लाइन जो है इस तरह से मिल जाएगा इंक्लाइन में। और यहाँ देखा जाए कि ये दस एम एम है तो ये दस एम एम ऐसे आएगा, दस एम एम लेने के बाद ये इंक्लाइन जो है फोर्टी फाइव डिग्री पे इसे मिलाया जाएगा, फोर्टी फाइव डिग्री पर। इस तरह से आप देख रहे हैं कि ये फ्रंट था और फ्रंट ये कंप्लीट हो गया। साइड को लेते हैं कि साइड में दो है तो एक डॉट वाली है तो डॉट ये जो आठ एम एम है, इधर दस एम एम है, तो दो एम के बीच के डिफरेंट होगा। तो उस तरह से ये हमारा आठ, ये पहला मिलेगा जो दस पे मिलेगा दस एम एम की ऊंचाई पर मिलेगा और ये फिर जाके इंक्लाइंड ही मिलेगा। इंक्लाइंड यहाँ मिल जाएगा, इंक्लाइंड में थोड़ी सी लंबी दूरी दिखता है लेकिन होगा नहीं इतना, और ये लास्ट में ऊपर से ये मिल जाएगा। हो गया। अगले टप में इसे फ्री मिला दिया जाएगा। तो इस तरह से आपका जो होगा ये की होगा, जिसकी लेंथ आप यहाँ तो शो करना पड़ेगा कि कितना लेंथ है, सिक्सटी एम एम। इनकी चौड़ाई जो है और ये ऊंचाई जो है यहाँ से यहाँ तक वो भी अपना टेन एम एम है, टेन एम एम हो गया। और यहाँ भी जो दिया गया है वो कितना है, तो दस एम एम ही है, टेन एम एम। और यहाँ की जो हाइट दी गई है वो आठ एम एम है। तो ये हमारा फ्रंट व्यू, ये अपना साइड व्यू, और ऊपर से देखा जाएगा तो ये प्लान व्यू। इस तरह से ये कंप्लीट हो गया। दूसरा, तीसरे क्वेश्चन, चौथे क्वेश्चन पे हम आते हैं कि चौथे क्वेश्चन में दिया गया है draw the two view of the given below, sorry of the, of the given flank and answer the question. पैंतीस नंबर के हैं। ये आपके एक फ्लैंक का दो व्यू दिया गया, यानी कि एक फ्रंट व्यू और एक साइड व्यू। प्लान व्यू जो नहीं दिया गया, प्लान व्यू भी ऐसा ही हुआ। इसमें से आपको आंसर देना है, इसमें आंसर देना है कि इससे क्वेश्चन कुछ पूछे गए हैं उसका आंसर देना है। तो इसके क्वेश्चन के आंसर देंगे हम एक एक करके। इसके क्वेश्चन के आंसर दिया जाएगा। पहला क्वेश्चन जो लिखा गया है, आप सबसे पहले इसका देख लें कि इस जो फ्लैंक की बाहरी डायमीटर है, मतलब ये इसकी टोटल मोटाई है, जैसे ऐसे राउंड गोल में होगा तो बाहर बाहर डायमीटर कितना है, तो 150 है, और आंतरिक डायमीटर 60 एम एम है। उसके बाद मतलब ये आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो दूरी है वो आपको टोटल और टोटल कितना है, डेढ़ सौ एम एम है। और यहाँ से लेकर यहाँ की जो दूरी है वो आपको 80 एम एम है, और यहाँ से यहाँ की जो दूरी है वो टोटल साठ एम एम, साठ एम एम है। और इस, इधर इस ये और यहाँ की दूरी जो दिया गया अस्सी एम एम है। और इस तरह से टोटल इसमें चार होल बनाए गए हैं, तो इन पे ही क्वेश्चन है। इसकी टोटल फ्लैंक की लंबाई जो है ये आपको अठा अट्ठासी है, सत्तर और अठारह अट्ठासी एम एम हो जाएगा। तो इसी पे क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है कि what is the diameter of the flank, तो फ्लैंक की डायमीटर क्या है। तो पहला क्वेश्चन के लिए फ्लैंक का डायमीटर क्या है, तो हम यहाँ दे देते हैं कि फ्लैंक का डायमीटर जो होगा फाइव एक सौ पचास एम एम होगा, जो पिछले paper में देख लेंगे क्वेश्चन है वहाँ से। तो ये पहला का आंसर हो गया। How many phi sixty holes are there, मतलब यहाँ पे जो कि सोलह एम एम व्यास के कितने होल है, तो यहाँ लिखा गया four holes सिक्सटी एम एम डायमीटर या फोर होल्स, तो यहाँ पे हम सिर्फ और सिर्फ लिख देंगे फोर होल्स, ये दूसरे का आंसर हो जाएगा। और तीसरे नंबर क्वेश्चन लिखा गया है कि what is the dimension of P C D, pitch circle diameter का डायमेंशन क्या है। तो यहाँ देखिए कि लिखा गया वन सिक्सटीन पी सी डी, यानी कि एक सौ सोलह एम एम पी सी डी, एक सौ सोलह पी सी डी यानी पिच सर्किल डायमीटर, यानी कि ये फर्स्ट का था, ये सेकंड का था, ये थर्ड का। फोर्थ क्वेश्चन का आंसर है कि what is the flank thickness, यानी कि जो फ्लैंक है पुली है उसकी थिकनेस क्या है। तो यहाँ पे बताया गया कि ये अठारह एम एम है। तो यहाँ पे चौथे का आंसर हो जाएगा कि thickness of flank is eighteen M M और यहाँ पे फोर होल्स। तो इस तरह से चौथे क्वेश्चन का भी आंसर हो गया, जो कि लास्ट में लिखा है, देख लेंगे, पहला दूसरा क्वेश्चन पढ़ लेंगे मिलाकर क्वेश्चन paper से, और इसे इस तरह से आपका ये paper कंप्लीट हुआ। तब तक के लिए धन्यवाद। और क्वेश्चन को देखें और बनाएं, प्रीवियस paper और सारे हैं उनको भी अपलोड करते रहेंगे, और इन्हें बनाएं, प्रैक्टिस करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को देते रहें। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।